सो, हमारी एनाटॉमी कंप्लीट हो चुकी है और उसमें से जो टॉपिक आपका बचा है अब मैं वो कंप्लीट कराऊंगी, जिसमें से today will be doing secondary growth. ठीक, सेकेंडरी ग्रोथ के बारे में मैंने आपको थोड़ा तो बता दिया था, थोड़ा आइडिया आपको दे दिया था, बट आज हम उसे डिटेल में करेंगे। ठीक, आप अगर सिर्फ बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको सेकेंडरी ग्रोथ की ज़रूरत नहीं है, because आपके सिलेबस में एज सच नहीं है और जितना मैंने बता दिया that is sufficient enough. But अगर आप नीट के लिए हैं तो you have to know this thing. Okay, तो सेकेंडरी ग्रोथ, सेकेंडरी ग्रोथ आपका मेनली होता है दो स्ट्रक्चर्स की वजह से। दो तरह के स्ट्रक्चर होते हैं, one we call as the vascular cambium and the other is your cork cambium. ये दोनों का ओरिजिन जो है वो सेकेंडरी है। सेकेंडरी का मतलब क्या हो गया, एक प्लांट है जो जाइगोट बना आपका, मेल और फीमेल का फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट बना, जाइगोट से आपका एक कंप्लीट प्लांट तैयार हो गया। A complete plant is your ready. ये आपका यहाँ पे रूट एंड ऑल, ये आपका एक कंप्लीट प्लांट तैयार है। ठीक, इसको कहते हैं प्राइमरी, जो शुरू से बन के तैयार हो गया, ये हो गया आपका प्राइमरी स्ट्रक्चर। अब जब ये कंप्लीट प्लांट तैयार है तो आगे जाके कभी किसी ज़माने में <laughs> ठीक है, ये नहीं कि पैदाइशी नहीं, आगे जाके किसी ज़माने में ये क्या करता है, अब इसे लगता है यार मुझे अपने अंदर कुछ चेंज लाना चाहिए जिससे मैं इस एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सकूँ। तो ये अपने अंदर कुछ चेंज लाता है, तो जो वो चेंज लेके आता है उसी को कहते हैं सेकेंडरी ग्रोथ। और वो चेंज आते हैं दो स्ट्रक्चर की वजह से। वो सेकेंडरी ग्रोथ आपको करने के लिए, वो चेंज लाने के लिए दो स्ट्रक्चर बनाएगा, एक को बनाएगा वस्कुलर कैम्बियम और एक बनाएगा कॉर्क कैम्बियम। तो जो ये स्ट्रक्चर बनाता है ये सेकेंडरी ओरिजिन के हैं। सेकेंडरी ओरिजिन के क्योंकि पैदाइशी नहीं है, ये बाद में आए हैं, तो जो भी चीज़ बाद में आई है उसकी ओरिजिन को हम सेकेंडरी कहते हैं। और फिर ये कुछ फर्दर नए टिश्यूज़ बनाते हैं और वही टिश्यूज़ फिर प्लांट को चेंज करते हैं और आपका प्लांट जो भी खूबसूरत सा पतला सा था वो अब इंतहाई ऐसे ओबीज़ हो जाएगा, <laughs> यानी मोटा हो जाएगा। ठीक, मोटापे का शिकार। तो बेसिकली जैसे हम इंसानों में होता है हम पतले होना चाहते हैं, प्लांट के साथ क्या है, स्पेशली कौन से प्लांट, डाइकॉट, ये बेचारे मोटे होना चाहते हैं और मोटे होने के लिए ये, ये काम करते हैं। तो ये आपका हो गया कि सेकेंडरी ग्रोथ क्या होता है कि जब वो थिकनेस में उनकी इंक्रीज़ होती है और दो स्ट्रक्चर से जो कराते हैं, एक वस्कुलर कैम्बियम है, एक कॉर्क कैम्बियम है। अब आपकी सेकेंडरी ग्रोथ सिर्फ डाइकॉट में होती है, रूट के अंदर होती है और स्टेम के अंदर। मेन प्रोमिनेंट उसका स्टेम का है, तो हम पहले स्टेम का देखेंगे, फिर मैं रूट को थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है, फिर हम रूट को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं आपका प्लांट जब नया नया बना है अभी, तो प्लांट के पास सब कुछ क्या क्या होता है आपने देखा था। ये है प्लांट का एपिडर्मिस हो गया ये, फिर एपिडर्मिस के बाद आपके यहाँ पे ऐसे कॉर्टेक्स थे, या आप कह लो हाइपोडर्मिस जो भी था आपका, कॉर्टेक्स तीन रीजन में डिवाइडेड था, डाइकॉट स्टेम। ठीक, तो ये हो गया आपका एपिडर्मिस। फिर एपिडर्मिस के नीचे आपके कॉर्टेक्स थे एंड सो ऑन, ये पूरा आपका स्ट्रक्चर था। फिर आपका यहाँ से आया ऐसे एंडोडर्मिस, ये हो गया आपका एंडोडर्मिस। फिर एंडोडर्मिस के अंदर मैं सर्कुलर बना देती हूँ आपको, एक मिनट मैं इसी को सर्कल में बना देती हूँ, ज़्यादा ईजी रहेगा आपको समझ में अच्छे से आएगा। ठीक, हम सर्कुलर सेक्शन लेते हैं। ये हो गया हमारा एपिडर्मिस। ठीक, दिस इज़ योर एपिडर्मिस। किसकी बात हो रही है आपके डाइकॉट स्टेम की। ठीक, ये हो गया एपिडर्मिस। फिर एपिडर्मिस के नीचे आपके यहाँ पे हैं ये कॉर्टेक्स के लेयर्स हैं आपके सारे, दीज ऑल आर कॉर्टेक्स. ठीक, फिर कॉर्टेक्स के अंदर आपके क्या है, दिस इज़ योर एंडोडर्मिस, ये रेड वाला हो गया आपका एंडोडर्मिस। ठीक, अब उसके बाद आपके यहाँ पे ऐसे पेरिसाइकल प्रेजेंट हैं आपके, ये आपके पेरिसाइकल हैं यहाँ पे, और आपके वस्कुलर बंडल्स हैं अभी, this is your vascular bundles. मैं अच्छे से ड्रॉ करती हूँ, रुको। हाँ, ये पेरिसाइकल थे आपके और यहाँ पे हैं आपके वस्कुलर बंडल्स, ये हुई आपके वस्कुलर बंडल। और ये बीच में आपकी जो खाली जगह है, दिस इज़ योर पिथ। ठीक, अब सिंस आप ये जो बात कर रहे हो, किसकी बात कर रहे हो, डाइकॉट स्टेम की, तो ये आपका जाइलम होगा अंदर की तरफ, यहाँ फ्लोएम है, यहाँ जाइलम है, यहाँ फ्लोएम है, यहाँ जाइलम है, यहाँ फ्लोएम है। और डाइकॉट स्टेम में आपने देखा था इनके पास जाइलम और फ्लोएम के बीच में एक रिंग प्रेजेंट होती है। इस रिंग को हमने एक नाम दिया था, दोनों बंडल के बीच में प्रेजेंट है, तो इस रिंग का नाम था इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम। ठीक, फेसिकुलर यानी वस्कुलर बंडल के अंदर, इंट्रा यानी अं-, अंदर विथिन, तो ये हो गया आपका ही। अब उसके बाद यहाँ से ऐसे आपके निकले हुए हैं मेडुलरी रेज, ऐसे बहुत सारे ऐसे मेडुलरी रेज निकले हुए हैं। ठीक, ये वो स्ट्रक्चर है जो सारे प्लांट के जब बाय बर्थ होता है और जब मेन प्लांट आपका है, ये सब उसके पास ऑलरेडी प्रेजेंट है। ठीक, ये सारे स्ट्रक्चर उसके पास हैं। अब प्लांट अब उस ज़माने में पहुंच गया जहां उसे लग रहा है यार मुझे अपने अंदर अब कुछ मॉडिफाई करना है, तो वो आप सेकेंडरी ग्रोथ करना चाहता है। प्राइमरी ग्रोथ में ये सब कुछ अवेलेबल है, तो ये जितने भी टिश्यूज़ आप देख रहे हो ये सारे प्राइमरी ओरिजिन है। तो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम भी आपकी प्राइमरी ओरिजिन का है। ठीक, अब इन्हें करना है secondary growth. So they will be like, मैं यहाँ से दूसरा कलर आपका देख लूँ, हम कौन सा और कलर ले लेते हैं, बिकॉज मेन मेन कलर्स आपने ले लिए हैं। So will take black colour, जिससे मैं करूँगी। ओके, तो ये ब्लैक कलर हमने लिया।
अब ये जो यहाँ पे मेडुलरी रेस के कुछ ये यहाँ पे कुछ सेल्स क्या करेंगे अपने आप को परमानेंट हो, सब आपके प्राइमरी स्ट्रक्चर तैयार है, हमें पता है प्राइमरी स्ट्रक्चर जब भी कंप्लीट तैयार होगा तो वो डिफ्रेंशिएटेड थे, तो यहाँ के कुछ सेल्स क्या करेंगे, डी डिफ्रेंशिएट हो जाएँगे, ठीक, और वो डी डिफ्रेंशिएट होके यानी मेरिस्टेमेटिक हो गए फिर से, ठीक, मेरिस्टेमेटिक हो गए कुछ फिर से। कौन से सेल थे ये, मेडुलरी रेस के, तो मेडुलरी रेस के सेल्स आपके कुछ हो गए मेरिस्टेमेटिक, और फिर उन्होंने मल्टीप्लाई करके बनाया एक स्ट्रक्चर जिसे कहते हैं इंटर, अरे इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, ठीक। तो ये इंट्रा था, अब ये interfascicular cambium, fascicular bundles, inter यानी बंडल्स के बीच का कैम्बियम, ठीक। तो ये हो गया आपका तैयार इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। ये आपका क्या है, सेकेंडरी ओरिजिन है। क्यों? क्योंकि जो प्राइमरी टिश्यूज थे वो दोबारा डी डिफ्रेंशिएट हुई हैं, उसके बाद आपका बना है। So this is secondary in origin, ठीक। अब ये दोनों जो रिंग है इंटर और इंट्रा, ये एक साथ ज्वाइन हो जाएँगे और ये आपका बना लिया इन्होंने कंप्लीट कैम्बियम रिंग, ठीक। तो ये आपकी अब कंप्लीट कैम्बियम रिंग हो गई। तो डाइकोट स्टेम में जो आपकी कैम्बियम रिंग है वो both primary plus secondary origin की है। अब कैम्बियम रिंग तैयार हो गई है जो सेकेंडरी ओरिजिन के है, इसी को हम कहते हैं वस्कुलर कैम्बियम। अब ये बढ़ाना शुरू करेगी अब चीज़ों को, जिससे आपका स्टेम मोटा हो जाएगा। तो ये क्या बनाएगी, ये कैम्बियम कुछ नई चीज़ नहीं बनाएगी, ये जाइलम और फ्लोएम ही बनाएगी। अंदर जाइलम थे तो ये अंदर की तरफ बहुत सारे जाइलम बनाएगी, लेकिन अब ये सेकेंड जाइलम को कौन बना रहा है, वस्कुलर कैम्बियम जो सेकेंडरी ओरिजिन की है। तो जो ये जाइलम भी बनेगा इसे कहते हैं सेकेंडरी जाइलम। तो जब ये अंदर की तरफ ऐसे सेकेंडरी जाइलम बनाने लगती है तो जो ऑलरेडी प्राइमरी जाइलम है आपके, वो सारे आपके पुश होके यहाँ सेंटर में आ जाते हैं और पिथ के पास पहुँच जाते हैं और ऑलमोस्ट क्रश होने लगते हैं, और ये आपका सेकेंडरी जाइलम पूरा इसने स्पेस ले लिया, ठीक। और ये कैम्बियम अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम बना रही है और बाहर की तरफ वो सेकेंडरी फ्लोएम बना रही है, ठीक। लेकिन सेकेंडरी जाइलम का अमाउंट जो है वो आपके सेकेंडरी फ्लोएम से बहुत ज़्यादा है, तो सेकेंडरी जाइलम आपकी बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है, पहली चीज़, ठीक। तो हो गया आपका सेकेंडरी कैम्बियम का काम, जाइलम अंदर की तरफ प्रोड्यूस करना, सेकेंडरी फ्लोएम ज़्यादा बाहर की तरफ, और सेकेंडरी जाइलम आपकी बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है। अब जब सेकेंडरी फ्लोएम यहाँ प्रोड्यूस हो रहा है तो ये क्या करता है, जो यहाँ प्राइमरी फ्लोएम थे ये उन्हें क्रश कर देता है, तो प्राइमरी फ्लोएम आपके क्रश हो गए। अब सेकेंडरी जाइलम इतनी ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है आपकी कि जो ये सेकेंडरी जाइलम है आपकी, ये आपका जो यहाँ से सेकेंडरी जाइलम है तो जो बाहर तक पूरा स्ट्रक्चर है आपका, सेकेंडरी फ्लोएम, प्राइमरी फ्लोएम, फिर कॉर्टेक्स, एंडोडर्मिस, एपिडर्मिस, इन सबको ये क्या कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है।
ठीक, तो आपके सेकेंडरी जाइलम ने ये सबको ख़त्म कर दिया। तो अब ये कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर मैं बताती हूँ। ये था आपका वस्कुलर कैम्बियम और यहाँ आपके थे सेकेंडरी जाइलम। ठीक, इस सेकेंडरी जाइलम ने अब इसके सेकेंड यहाँ पे था आपका फ्लोएम, ये था सेकेंडरी कैम्बियम, ये कैम्बियम रिंग है, ये फ्लोएम था, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया। फिर ये एंडोडर्मिस था, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया। ये कॉर्टेक्स है, फिर ये पेरिसाइकल है। ठीक, और ये आपका था समझ लो कैम्बियम रिंग था ये। तो ये सेकेंडरी जाइलम जो था इसने क्या कर दिया, ये पूरा यहाँ से सेकेंडरी फ्लोएम से लेके आपके एपिडर्मिस तक इन सबको ये क्या कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है, तहलका मचा देती है, इतनी ज़्यादा वो बनती है। ठीक, तो ये हो गया आपकी एक चीज़ ये। तो जो ये पूरा बाहर की चीज़ें ये सारे ऐसे उखड़े उखड़े नज़र आ जाते हैं। तो आपने अगर ट्री देखी होगी तो आप देखते हो कि ट्री के यहाँ बाहर ऐसे आपको जो लकड़ कुछ उसके जो पार्ट्स होते हैं वैसा लगता है ड्राई ड्राई से निकल रहे हैं, आप हाथ से खींच लो तो खींचते आते हैं। तो जो ये यहाँ से सेकेंडरी जाइलम के बाहर से लेकर जो पूरा यहाँ तक का ये रीजन है इसे वी कॉल बार्क, और जो ये पूरा अंदर सेकेंडरी जाइलम है इसको वी कॉल वुड। तो जो सेकेंडरी जाइलम है आपका ये है आपका वुड, और जो सेकेंडरी जाइलम के बाहर जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी हैं बार्क। ठीक, अब बार्क के बारे में थोड़ा बाद में जानेंगे, पहले देख लेते हैं आपकी सेकेंडरी जाइलम के बारे में। अब जो सेकेंडरी जाइलम है, जो ये कैम्बियम है, ये कैम्बियम ऐसा तो है नहीं कि आज ही खाली मतलब एक सीज़न में करेगा, ये कैम्बियम साल भर काम करता रहता है। तो साल भर काम करने का मतलब क्या है, जैसे ये कैम्बियम था आपका, ठीक है, कैम्बियम ने क्या किया, यहाँ बनाया जाइलम, ये बनाया जाइलम, और उसके बाद यहाँ बनाया फ्लोएम, ये बनाया फ्लोएम। अब जब सेकेंडरी जाइलम यहाँ इतना ज़्यादा ये पूरा बन रहा है तो ये क्या करेगा, ये सारी चीज़ों को क्रश कर देगा, बाहर की चीज़ों को। तो ये कैम्बियम फिर थोड़ा पुश, पुश होकर यहाँ चला आएगा, पोजीशन उसकी चेंज हो गई। तो अब ये कैम्बियम जब यहाँ आ गया तो अब उसके बाद क्या करेगा, ये कैम्बियम की पोजीशन यहाँ आ गई, अब कैम्बियम आपका यहाँ आ गया, तो अब यहाँ पे बनाएगा सेकेंडरी जाइलम। ठीक, तो आपका ये कैम्बियम क्या कर रहा है, पीछे की तरफ बढ़ता जा रहा है। जैसे अगर कैम्बियम यहाँ था तो जब सेकेंडरी जाइलम ये इधर बनाता है तो सेकेंडरी जाइलम ये अपना प्रेशर इस पे देती जाती है और ये कैम्बियम आपका पीछे होता जाता है। समझ लो तुम अपना, तुम खड़े हो और तुम कोई चीज़ आगे पास कर, तुम किसी एक लड़के को अपने आगे खड़ा करते जा रहे हो, तो जैसे तुम अपने आगे एक लड़के को खड़ा किया तुम थोड़ा सा पीछे हुई है। अब तुम अपने आगे किसी और दूसरे लड़के को खड़ा करो तो तुम फिर थोड़ा सा और पीछे जाओगे, तब वो दूसरा लड़का तुम्हारे और जैसे ये ए है और बी है, अब ऐसे मैं कह रही हूँ कि वो सी को अपने आगे खड़ा कर ले, तो सी यहाँ आ गया और बी थोड़ा इधर चला गया, आगे चला गया, तो ये आपका पहला सेकेंडरी जाइलम है। ठीक, अब उसके बाद मैं इसे कह रही हूँ कि तुम ए डी को अपने आगे कर लो, तो अब डी यहाँ आ जाए तो ए थोड़ा पीछे जाएगा अब आपका। ठीक, ए पीछे चला गया और डी को यहाँ कर दिया। तो उसी तरह आपका ये सेकेंडरी जाइलम है, पहले ये सेकेंडरी जाइलम बना, फिर ये बना, फिर ये कैम्बियम रिंग आपकी ए है, तो ये कैम्बियम रिंग आगे बनाती जा रही है और पीछे होती जा रही है। ठीक, और इस तरह आपका सेकेंडरी जाइलम बनता जा रहा है। अब डिपेंडिंग अपॉन ये सेकेंडरी जाइलम किस सीज़न में बन रहा है, ठीक, ऑटम में बन रहा है कि कब बन रहा है, आपका जो सेकेंडरी जाइलम होता है वो दो तरह का होता है।
एक को कहते हैं स्प्रिंग वुड और एक को कहते हैं ऑटम वुड। अगर स्प्रिंग का सीज़न है तो आपको पता है स्प्रिंग सीज़न क्या होती है, फ्लावरिंग का सीज़न होता है। फ्लावरिंग में आपको फूल बनने होते हैं, पत्तियाँ होती हैं, सब कुछ अच्छे से होता है। तो आपका जो जाइलम है, जाइलम आपका क्या करता है, वाटर ट्रांसपोर्ट करता है, राइट। तो वाटर ट्रांसपोर्ट करना है तो हमें फ्लावरिंग सीज़न है तो ऑब्वियसली बात है पानी ज़्यादा चाहिए। तो आपके जो जाइलम के वेजल्स होंगे वो आपके लार्ज होंगे, ठीक। जाइलम के वेजल्स आपके लार्ज होंगे। तो जो स्प्रिंग सीज़न का, जैसे ये आपका है, ये कैम्बियम था आपका, ठीक। तो जो यहाँ बनेगा इसे लार्ज लार्ज वेजल्स आपके बने, ये बना स्प्रिंग में, ठीक, लार्ज वेजल्स। अब बने ऑटम सीज़न आ गया। ऑटम सीज़न में पतझड़ का सीज़न होता है, ऊपर पत्तियाँ गिर रही होती हैं, सब सूख रहा होता है, तो इन्हें ज़्यादा पानी ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑटम में ये कैम्बियम प्रोड्यूस करेगा ऐसे छोटे छोटे नैरो वेजल के आपके ये जाइलम्स। तो जो नैरो और छोटे होते हैं वो एक दूसरे से ऐसे करीब करीब होते हैं, ठीक। तो पहला हो गया आपका ब्रॉड, फिर ये, उसके बाद फिर आपका आ गया स्प्रिंग। तो स्प्रिंग में फिर से ये ऐसे बड़े बड़े जाइलम्स प्रोड्यूस करेगा, लार्ज वेजल्स। और फिर उसके बाद फिर से आपका आ गया पतझड़ का मौसम, तो फिर से इस तरह, ठीक। तो ये आपका जो है ये ब्रॉड वेजल्स है जो आपके कब बन रहे हैं, स्प्रिंग टाइम में बन रहे हैं, ठीक। इसे कहते हैं स्प्रिंग वुड। और स्प्रिंग वुड का वेजल आपका लार्ज होता है, ब्रॉड होता है। और दूसरा आपका क्या है, ये वाला, ये ऑटम है, इसे ऑटम वुड कहते हैं। इसके जो आपके नैरो ल्यूमेन है, क्योंकि पानी ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक साल में आपके ये दो वुड बन रहे हैं, एक आपका क्या बन रहा है ब्रॉड वेजल वाला जिसे स्प्रिंग कहते हैं, और एक आपका बन रहा है नैरो वाला जिसे ऑटम कहते हैं, ठीक। तो ये दोनों एक साल में बन रहे हैं, तो इन दोनों को मिला के हम कहते हैं एनुअल रिंग, ठीक। तो ये आपकी हुई एनुअल रिंग, ओके। तो मैं यहाँ पे फिर से ड्रॉ कर रही हूँ, डोंट वरी। तो आपकी एनुअल रिंग कैसी हुई, आपके पहले हुए ये ब्रॉड वेजल्स स्प्रिंग वुड, फिर आपकी हुई ये नैरो वाली, फिर आपका हुआ ये ब्रॉड, उसके बाद फिर से हुई आपकी नैरो वाली। तो स्प्रिंग वुड एक ब्लैक और एक रेड आपका एक एनुअल रिंग बन के तैयार हो रहे हैं। अब यहाँ पे क्या सीन हो रहा है कि जो ये आपका दिस इज़ स्प्रिंग वुड, कि जो स्प्रिंग वुड होती है वो एक दूसरे से दूर दूर अरेंज होती है अच्छे से। तो कोई भी चीज़ अगर स्पेशली स्पार्सली अरेंज है, दूर दूर हो गए, तो उसका कलर लाइट रहता है, ठीक है। ये ऐसे याद करने के लिए मैं बता रही हूँ, किसी चीज़ को ज़्यादा दबा दो तो ऑब्वियस सी बात है डार्क हो जाता है वो। तो इनका कलर लाइट है। और जो ऑटम में बनी है आपकी वो ज़्यादा क्लोज क्लोज है, इस वजह से वो डार्क कलर के हैं, तो आपकी स्प्रिंग वुड जो होती है वो लाइट कलर की होती है और ये आपकी डार्क कलर की होती है, ठीक। तो कलर को भी आपको समझ में आ गया। अब दूसरी चीज़ आपकी क्या चीज़ हो जाती है, ऐसे आपके पूरे ये बनते जाते हैं। फिर एक ही आएगा आपकी स्प्रिंग वुड, फिर एक आई आपकी ऑटम वुड, फिर स्प्रिंग वुड। तो इस तरह आपका ये बनता जा रहा है। अब जिस तरह ये बनता जा रहा है, नया इधर की तरफ आ रहा है, बाहर की तरफ, और अंदर जो है ये पुराने हैं। तो अंदर के जो ये होते हैं कुछ स्प्रिंग और ऑटम वुड, कुछ रिंग्स क्या करने लगती हैं, अंदर जो पूरा सेकेंडरी से पूरा है तो सेकेंडरी जाइलम ना, चाहे ऑटम स्प्रिंग हो या ऑटम हो, ये है सेकेंडरी जाइलम ही। तो कुछ सेकेंडरी जाइलम क्या कर लेते हैं, अपने अंदर ये गम्स, रेजिन, इन सब चीज़ों को एक्यूमुलेट करने लगते हैं। तो जब ये अपने वेजल्स में इन चीज़ों को भर लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है इनके वेजल में अब रास्ता नहीं है, तो ये डेड हो जाते हैं। और अभी डेड हो गए तो इनसे वाटर ट्रांसपोर्ट नहीं होता है, तो अभी वाटर ट्रांसपोर्ट का काम नहीं करेंगे, ठीक। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने कैनाल्स को, अपनी पाइप को भर लिया गम और रेजिन इन जैसी चीज़ों से। तो जब ये डेड हो गई, ये वाटर ट्रांसपोर्ट भी नहीं कर रहे, तो अब इससे क्या फ़ायदा हो गया, इन पे कोई भी चीज़ अटैक नहीं कर सकती और ये रेसिस्टेंट हो जाते हैं। रेसिस्टेंट हो जाते हैं किस चीज़ से, आपके इंसेक्ट से, पेस्ट से, एसिड से, इन सारी चीज़ों से ये रेसिस्टेंट हो जाते हैं। और जो ये बाहर वाली जो नई फॉर्म्ड आपकी जो सेकेंडरी जाइलम होती है, चाहे स्प्रिंग हो या ऑटम हो, मेन जो वाटर ट्रांसपोर्ट का काम होता है ये करती है, क्योंकि इनके पास अभी ये चीज़ों की फिलिंग नहीं हुई, ये फिलिंग होती है जो ओल्ड वाले हैं, ठीक। तो जो ये आपके जिन्होंने इन सब चीज़ों को अपने अंदर डल सब कुछ भर लिया है, कर लिया है, इसको हम कहते हैं हार्ट वुड। तो ये वाली आपकी कहलाएगी हार्ट वुड। आप ऐसे याद कर लेना हार्ड, कि जिसने अपने अंदर सब चीज़ें भर ली वो हार्ड हो गई है, तो इसे कहते हैं हार्ट वुड। और जो बाहर वाली है जो अभी वाटर ट्रांसपोर्ट करा रही है उसे कहते हैं सैप वुड। सैप कि उसके अंदर अभी सैप प्रेजेंट है, किसका, वाटर का सैप, ठीक। जो सैप कर रही ट्रांसपोर्ट करा रही है वो सैप वुड है, और जो हार्ड हो गई है वो हार्ट वुड है। तो आप जिसका फर्नीचर बनाते हो मेनली ना, जो आपकी जब लकड़ियाँ होती हैं वो बेसिकली हार्ट वुड होती हैं। अक्सर क्या हो जाता है कि जैसे हम जब ट्री कट करते हैं तो हमें नहीं पता उसमें हार्टवुड कितना है और सैपवुड की, बाहर सारे सैपवुड हैं, पहले के बने हुए जाइलम में क्या है, तो हम उन लकड़ियों को पानी के अंदर डाल देते हैं। तो जो सैपवुड होगी ना वो वाटर ट्रांसपोर्ट करती है, यानी उसका ल्यूमन अभी कुछ भरा हुआ नहीं है और उस ट्रांसपोर्ट का लिविंग है, तो यानी उसके अंदर अभी डेथ एंड डिकेइंग हो सकती है। तो ये सैपवुड बेचारी उसके डिके हो जाएगी, लेकिन ये डिके होने का जो अंदर की हार्टवुड रहेगी सिर्फ वो बचेगी, क्योंकि हार्टवुड रेसिस्टेंट है डिके से, हर चीज़ से। फिर उसके बाद हम उस पानी से लकड़ी निकालते हैं और हार्टवुड से अपना फर्नीचर बनाते हैं, और हमारा फर्नीचर इसीलिए तुम उस पर खाओ पियो, पानी गिराओ, जो गिराना गिराओ, आपका हार्टवुड स्ट्रॉन्ग होता है और फिर उसे आप फर्नीचर के लिए यूज़ करते हो, ठीक। So heartwood is used for furniture.
क्लियर हुआ आपका? So this was about secondary growth in stem. अब ये चीज़ें तो हो गई आपकी। अब एक चीज़ मैंने आपको क्या बताई थी कि इसने सेकेंडरी जाइलम के बारे में आपने सारी चीज़ें जान ली। फिर उसके बाद एक चीज़ है कि इसने ये सारी चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर दिया, हमने देखा राइट, कि जब सेकेंडरी जाइलम इतना ज़्यादा बन रहा है तो उसने अपने से बाहर जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको डिस्ट्रॉय कर दिया, सेकेंडरी फ्लोएम उन सारी चीज़ों को। तो अब जब उसने सब चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर दिया, ये था आपका secondary xylem, for example this is secondary xylem, और ये आपका था सेकेंडरी फ्लोएम, फिर एंडोडर्मिस, फिर कॉर्टेक्स और फिर ये एपिडर्मिस। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी डिस्ट्रॉय। तो अब जब ये डिस्ट्रॉय हो गई तो आपको प्रोटेक्शन के लिए तो चाहिए, एपिडर्मिस प्रोटेक्टिव लेयर होता है, ये सारी कॉर्टेक्स क्या थी, मेन बॉडी थी। तो जब ये सारी बेचारियाँ मरने लगी तो इन्हें कोई चाहिए जो आके इनकी हिफाजत करे। तो यहाँ जो कॉर्टेक्स के कुछ सेल्स होते हैं वो क्या करेंगे, वो इसका ज़िम्मा उठाएंगे कि जो ये सब तहलका मचाया है इसने, हम इसको संभालेंगे। तो जो कॉर्टेक्स है, ये कॉर्टेक्स के कुछ सेल क्या करते हैं, डी डिफ्रेंशिएट होते हैं और वो फिर से मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, ठीक। डी डिफ्रेंशिएट होके मेरिस्टेमेटिक होते हैं और वो बनाते हैं, जैसे यहाँ कैम्बियम आपका बना था वैसे यहाँ एक कैम्बियम तैयार होता है, कॉर्क कैम्बियम, ठीक, बन गया हुआ आपका कॉर्क कैम्बियम। इसे कहते हैं फेलोजन। जेन का मतलब जनरेट करना, यानी ऐसी चीज़ कोई बनी है जो जनरेट करेगी, फेलोजन। तो यहाँ आपके सेल्स बनते हैं जो चीज़ों को जनरेट करेंगे। तो एक कैम्बियम ये तैयार हुआ आपका कॉर्क कैम्बियम, किससे, कॉर्टेक्स के सेल से। अब ये कैम्बियम, जैसे ये कैम्बियम कुछ अंदर प्रोड्यूस करता था कुछ बाहर, वैसे ये कैम्बियम भी कुछ बाहर की तरफ प्रोड्यूस करेगा कुछ अंदर। तो ये अंदर की तरफ प्रोड्यूस करेगा कॉर्टेक्स ही, कॉर्टेक्स ही खत्म हुआ है तो ये अंदर प्रोड्यूस करेगा सेकेंडरी कॉर्टेक्स। बना कॉर्टेक्स ही रहा है बट सिंस ये ऐसे स्ट्रक्चर से बन रहा है जो सेकेंडरी ओरिजिन है तो उसे सेकेंडरी कॉर्टेक्स कहेंगे और इसका नाम हो जाएगा फेलोडर्म। डर्म का मतलब हो गया स्किन, यानी जो स्किन सारी तोड़ दी थी आपके इसने सेकेंडरी जाइलम ने, वो स्किन फिर से बना रहा है। और ये अपने बाहर एपिडर्मिस भी टूट गई है तो इसे बाहर कुछ प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ सेल्स बनानी है, तो यहाँ बाहर भी ये कुछ स्ट्रॉन्ग सेल्स बनाएगा जो डेड होते हैं और हेक्सागोनल होते हैं, ठीक है। हेक्सागोनल सेल्स बनाता है जो डेड होते हैं और ऐसे सुब्रिन की उनके ऊपर डिपोजिशन होती है ताकि उससे पानी वानी अंदर ना जा सके। इसे कहते हैं कॉर्क, ठीक। इसका दूसरा नाम है फेलम, ठीक। इसके पास क्या है, सुब्रिन की डिपोजिशन है। तो ये इसने क्या बना दिया, फेल कॉर्क कैम्बियम ने फेलोजन है, अंदर की तरफ आपका बनाता है सेकेंडरी कॉर्टेक्स और बाहर की तरफ आपका बताया है इसने फेलम, ठीक। ये तीनों लेयर को हम एक साथ कहते हैं पेरीडर्म, ठीक, तीनों लेयर को। तो कॉर्क कैम्बियम फेलोजन ने बना दिया ये दो, अंदर सेकेंडरी कॉर्टेक्स, बाहर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग कॉर्क। अब कॉर्क जो है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। आपने देखा होगा जो आपकी शैम्पेन की बॉटल होती है, टीवी में देखते हो ना कि अगर ऐसे बॉटल है ये, तो इसके ऊपर एक ऐसे से कवर होता है जिसे ऐसे हाथ से उड़ाते हैं। तो ये कवर, ये जो ये होता है बना हुआ, एक लकड़ी का बना हुआ होता है और वो लकड़ी आपकी कॉर्क ही होती है। क्यों? क्योंकि वो डेड होता है और हज़ारों हज़ारों साल तक वो चीज़ों को अच्छे से कवर कर सकता है, वो डिके नहीं होगा। अब जब इतना स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्टिव कवरिंग यहाँ पे है तो कोई भी चीज़ बाहर अंदर एक्सचेंज ही नहीं कर सकती, यहाँ से ऐसे आ जा नहीं सकती, लेकिन प्लांट को ऑक्सीजन तो चाहिए ही ना। तो उसके लिए क्या करता है, जब ये कॉर्क कैम्बियम यानी फेलोजन बाहर कॉर्क प्रोड्यूस कर रहा होता है तो बीच बीच में वो कुछ ऐसे पैरेन्काइमेटस के सेल्स भी बना देता है, ठीक। अब क्या होगा उससे, जब ये कॉर्क सेल बन रहे होते हैं इधर और उनके बीच में इसने कुछ पैरेन्काइमेटस के सेल बना दिए, तो ये कॉर्क वाले सेल क्या करते हैं, इन बेचारे पैरेन्काइमेटस को अंदर दबा देते हैं और उसको फोड़ देते हैं। अब वो फूट गया बेचारा, और जब फूट जाएगा वो मर जाएगा, तो यहाँ बीच में ऐसे होल हो जाता है आपका, ठीक। तो ये आपका ऐसे हो गया होल, इन कॉर्क वालों ने उसे दबा दिया जो कॉर्क के सेल्स थे, और ये ऐसे होल हो गया, ओपनिंग होगी। अब यहीं से आपका ऑक्सीजन का गैसेस का एक्सचेंज होता है, and this is called as the lenticel. तो लेंटिसेल क्या है, जब कॉर्क कैम्बियम कॉर्क सेल बना रहा होता है तो बीच बीच में कुछ पैरेन्काइमेटस सेल बना रहा होता है, और जब वो पैरेन्काइमेटस बीच में बन रहे हैं तो दोनों साइड कॉर्क सेल उस पर प्रेशर डालते हैं, वो जगह टूट जाती है और वहाँ पे आपकी ओपनिंग बन जाती है लेंटिसेल, जिससे फिर गैसेस एक्सचेंज होता है, ठीक। So this was your cork cambium, जो किसके लिए बनता है, प्रोटेक्शन के लिए बनाया जाता है। और जो आपकी दूसरी थी वस्कुलर कैम्बियम, वो मेनली ग्रोथ के लिए होती है। अब सिंस दोनों सेकेंडरी ओरिजिन है और दोनों से जो चीज़ें बन रही है उसे हम कहेंगे सेकेंडरी ग्रोथ, ठीक। So this was about your secondary growth of dicot stem. I hope आपकी चीज़ें क्लियर होंगी और किसी तरह का डाउट हो तो मुझे बताना। अब सेकेंडरी ग्रोथ आपके डाइकॉट रूट में भी होती है, ऑलमोस्ट आपका इतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन री प्रोसेस एकदम सेम है कि कैसे क्या होगा। थोड़ा सा डिफरेंस आपको ये देखने मिलेगा वहाँ पे, जैसे रूट में ये हो गई आपकी एपिडर्मिस, फिर ये पूरा आपका जो कॉर्टेक्स वॉर्टेक्स होता है सब कुछ है, ठीक। फिर यहाँ पे है आपकी pericycle, this is the pericycle. यहाँ पे आपने देखा था सेकेंडरी, ये आपका है डाइकॉट रूट। पेरी अगर रूट का आपको स्ट्रक्चर याद हो तो इसमें क्या होता है, आपके वहाँ पे क्या था, कॉन्जॉइंट था। कॉन्जॉइंट का मतलब कि आपके जाइलम और एक फ्लोएम एक दूसरे से जॉइंट थे। यहाँ पे कॉन्जॉइंट नहीं है, रेडली अरेंज है, मतलब एक जाइलम है, दिस इज जाइलम, फिर एक फ्लोएम है, फिर ऐसे जाइलम है, फिर फ्लोएम, फ्लोएम है, फिर आपका जाइलम है, फिर फ्लोएम है, फिर जाइलम है, एंड then फिर फ्लोएम है। तो इस तरह रेडियली अरेंज्ड है आपकी, ऑल्टरनेट कि पहले जाइलम है, फ्लोएम है, जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम, इस तरह अरेंज्ड है, और ठीक है ऑल्टरनेट वे में। तो यहाँ और यहाँ पे मेडुलरी रेज नहीं है, सो नो मेडुलरी रेज।
तो इनके पास मेडुलरी रेज नहीं है। अब यहाँ पे क्या चीज़ होगी, जब मेडुलरी रेज है तो यहाँ पे कैसे ग्रो करेगा, कहाँ से ग्रो करेगा। सो यहाँ पे आपकी जो ये बनेंगी, इन दोनों के बीच में आपके कुछ सेल्स होते हैं, जाइलम और फ्लोएम के बीच में आपके, जिसे कहते हैं कंजक्टिवाइटिस टिश्यू। और मेनली जो ये सेल्स हैं आपके पेरी पेरीसाइकिल, जो आपके पेरीसाइकिल है ये, ठीक है, ये मेनली है आपके पेरीसाइकिल के सेल्स। तो आपके क्या करेंगे, जाइलम है आपका, एक प्रोटोजाइलम होता है, एक मेटाजाइलम होता है। जो फर्स्ट फॉर्म्ड है उसे आप प्रोटोजाइलम कहते हो, जो बाद में बनता है उसे आप मेटाजाइलम कहते हो। तो यहाँ पे प्रोटोजाइलम के नीचे के कुछ सेल्स और पेरिसाइकल के भी कुछ सेल्स मेनली, फिर फ्लोएम के ऊपर के सेल्स, फिर प्रोटोजाइलम के सेल्स, इस तरह ये फिर से सेल्स डी डिफ्रेंशिएट होते हैं और डी डिफ्रेंशिएट होके वो यहाँ पे बनाते हैं आपकी रिंग, ठीक। कि पेरिसाइकल के सेल्स मेनली पेरिसाइकल के सेल्स ही होते हैं, जो कहाँ पे होते हैं आपके फ्लोएम के नीचे के पेरिसाइकल के सेल्स, ठीक, इस तरह, ठीक। तो ये आपकी क्या कर रहे हैं, पूरा इन्होंने ऐसे रिंग बना दिया कि फ्लोएम के नीचे के सेल्स और उसके बाद प्रोटोजाइलम के ऊपर के सेल्स। मैंने सारा गड़बड़ कर दिया, यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा तुम लोगों को, मैं फिर से बना रही हूँ। ये था आपका जाइलम, फिर ये था आपका फ्लोएम, ये था एक और फ्लोएम, एक और फ्लोएम, एक और फ्लोएम, ठीक, जाइलम जाइलम जाइलम। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, ये प्रोटोजाइलम के ऊपर के सेल्स और फ्लोएम के नीचे के सेल्स, फिर प्रोटोजाइलम के ऊपर के सेल्स, फिर फ्लोएम के नीचे के सेल्स, यहाँ पेरिसाइकल और पेरिसाइकल के सेल्स मिल के, ठीक है। फिर फ्लोएम के प्रोटोफ्लोएम, उसके जाइलम के ऊपर के सेल्स, फ्लोएम के नीचे के सेल्स, प्रोटोजाइलम के ऊपर के सेल्स और फ्लोएम के नीचे के सेल्स। तो ये सारे डी डिफ्रेंशिएट होके ऐसे कैम्बियम रिंग बनाते हैं। जैसे वहाँ पे रिंग बनी थी वैसे यहाँ पे रिंग बनती है। वहाँ पे अभी कौन सी रिंग बनी थी, इंट्रा इंटरफेसिकुलर रिंग बनी थी, राइट। कौन बना रहा था आपकी मेडुलरी रेज, मेडुलरी रेज के सेल्स डी डिफ्रेंशिएट होकर। यहाँ पे कौन से सेल्स हैं, पेरिसाइकल के सेल्स और प्रोटोजाइलम के ऊपर वाले सेल्स और कुछ फ्लोएम के नीचे वाले सेल्स, ये सारे डी डिफ्रेंशिएट होते हैं और ये एक ऐसी वेवी सी रिंग बनाते हैं, ठीक। तो ये वेवी सी रिंग, इसे कहते हैं वस्कुलर कैम्बियम। तो आप देख रहे हैं रूट के अंदर कोई कैम्बियम पहले से प्रेजेंट नहीं है, तो जो वस्कुलर कैम्बियम बनती है इनके अंदर से वो कम्प्लीटली सेकेंडरी ओरिजिन की होती है, प्राइमरी ओरिजिन की नहीं है, ठीक। इसके अंदर डाइकॉट रूट के अंदर प्राइमरी ओरिजिन की होती भी कैसे, जब यहाँ पे ऐसा वाला जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट ही नहीं तो इनके बीच में कैम्बियम कहाँ से प्रेजेंट होगा, यहाँ पे तो अलग अलग जाइलम और फ्लोएम है ना। तो सारी जो कैम्बियम बनी वो आपकी सेकेंडरी ओरिजिन की है। अभी जो वेवी रिंग है ये क्या करेगी, जो ये कैम्बियम है क्या प्रोड्यूस करेगा, अंदर की तरफ जाइलम, बाहर की तरफ फ्लोएम, अंदर की तरफ जाइलम, बाहर की तरफ फ्लोएम। तो जब ये अंदर ऐसे प्रोड्यूस करता जाएगा और बाहर की तरफ भी, तो ये अल्टीमेटली होते होते प्रोड्यूस करते करते ये आपकी एक सर्कुलर रिंग बन जाती है ऐसे। बाद में जाके जब चीज़ें अंदर से प्रोड्यूस कर लेगी तो ये होते होते आपकी कंप्लीट एक सर्कुलर रिंग बन जाएगी, ठीक। और फिर वो वही काम करेगी जो यहाँ पे कर रही है, बट यहाँ पे उतना मैसिव प्रोडक्शन नहीं है जितना आपके स्टेम में था।
क्योंकि इनको उस तरह सेकेंडरी विथ में उतना इंक्रीज़ नहीं चाहिए, तो उतना मैसिव प्रोडक्शन यहाँ पे नहीं है। दूसरी चीज़, यहाँ पे आपको कॉर्क कैम्बियम की फॉर्मेशन भी नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे आपको सेकेंडरी ग्रोथ में सिर्फ वेस्कुलर कैम्बियम ही देखने मिलती है, कॉर्क कैम्बियम नहीं। ओके, और यहाँ पे सेकेंडरी जाइलम भी आपको ज़्यादा प्रोडक्शन में नहीं दिखेगा, बिकॉज सेकेंडरी जाइलम आपका वुड होता है और रूट में वुड थोड़ी बननी है, ठीक। तो ये डिफरेंस आपने क्या याद रखना है कि डाइकॉट रूट में जो आपका वेस्कुलर कैम्बियम होता है कम्प्लीटली सेकेंडरी ओरिजिन का होता है। कौन से सेल्स होते हैं मेनली वेस्कुलर कैम्बियम को बनाने के लिए? आपके पेरीसाइकल्स के सेल, प्रोटोजाइलम के आपके ऊपर वाले सेल और फ्लोएम के कुछ नीचे वाले सेल्स, ये तीनों सेल्स मिला के आपके बनाते हैं। बट मेनली क्वेश्चन में आपसे ये दोनों चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी कि प्रोटोजाइलम ऊपर के सेल्स या फ्लोएम के, मेनली आपसे पूछा जाएगा कि पेरीसाइकल के सेल्स किस में आपको बनाते हैं वेस्कुलर कैम्बियम। तो आपको पेरीसाइकल के सेल्स मेनली याद रखने हैं कि डाइकॉट रूट में मेनली आपके जो इन्वॉल्व है वेस्कुलर कैम्बियम बनाने में वो है आपके पेरीसाइकल सेल्स, ठीक। सो ये हो गया, इनके पास मेडुलरी रेज नहीं है, इस वजह से पेरीसाइकल ही सारा काम कर रहा है। तो आई होप आपको ये चीज़ क्लियर होगी, और अगेन किसी तरह का कोई डाउट है so do let me know in the comment section, और जो टिश्यूज़ टाइप है वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ज़रूर बताऊंगी, ठीक। चलो बाय।